अब हम लोग टंग की तरफ चलेंगे, ज़ुबान, ठीक है। ये जो टंग होती है ये हमारे पास that is the structure जो कि मस्कुलर ऑर्गन है, ठीक है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये हमारे पास क्या है, तो टंग को बच्चों आप लोगों ने याद रखना है कि that is labelled as muscular organ, ठीक है। ये हमारे पास आ गया मस्कुलर ऑर्गन या मसल है। ये ऐसा मसल है जिसका भाई हमें ओरिजिन तो दिखाई देता है, ठीक है। मतलब अब इस मसल या इसके ओरिजिन की बात की जाए और इसके इंसर्शन की बात की जाए तो वो कैसा होता है, तो बच्चों याद रखिएगा इसका जो ओरिजिन होता है ना, ये हमारे पास होता है हायोइड बोन के साथ, हायोइड बोन, और इसकी जो इंसर्शन होती है वो फ्री होती है, जिसकी वजह से ये आपके पास स्पीकिंग के अंदर रिस्पॉन्सिबल होता है। बाकी ये जो टंग है ये आपके पास टेस्ट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, that is sense of taste, ठीक है। तो इस सेंस ऑफ टेस्ट को बच्चों हम लोग मेंशन करते हैं gustation, that is labelled as gustation. तो एबिलिटी टू टेस्ट बच्चों ये हमारे पास गस्टेशन कहलाती है, ठीक है जी। बहुत आसान सा है जिसको हम लोग यहाँ पर मेंशन करते हैं। चलो बच्चों इसमें ये जो ये जो पीछे वाला हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, यानी ये वाला, इसको हम लोग बोलते हैं एपिग्लॉटिस, ठीक है। So that is a quite important structure, क्योंकि एपिग्लॉटिस अक्सर बच्चों को तंग करता है कि सर ये एपिग्लॉटिस क्या है, कहाँ है, किस तरह से है, ठीक है। फिर पैलेटोफेरेंजियल आर्च की बात करते हैं हम लोग, पैलेटाइन टॉन्सिल्स होते हैं, इसको देख लो, ये आप लोग मेंशन कर लो, पैलेटाइन टॉन्सिल्स बच्चों हम लोग इनको मेंशन करते हैं, they are palatine tonsils, दोनों साइड पे हैं, ठीक है। फिर बच्चों हमारे पास ये जो ज़ुबान के पीछे आप देखो ना, बहुत ही ज़्यादा पीछे एंड पे चले जाओ तो ये बच्चों हमारे पास लिंगुअल टॉन्सिल कहलाते हैं, they are labelled as lingual tonsils, ठीक है। लिंगुअल टॉन्सिल्स हम इनको बोलते हैं। चलो आगे चलते हैं। ये बच्चों फिर हमारे पास इसमें आ, कुछ स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं जो कि वैलेट पेपिले कहलाते हैं, ठीक है। ये मेंशन कर लो, बाकी इसके फंक्शन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। That is vallate papillae. Papillae जो हैं they are responsible to detect कि आपके पास कौन कौन से जो है ये जो टेस्ट होते हैं उनको हम लोग रिलेट कर रहे होते हैं, ठीक है। साइडों पे जो होते हैं ये वाले, ये वाले, इनको हम लोग बोलते हैं कि भाई ये हमारे पास फॉलिएट पेपिले कहलाते हैं, they are labelled as foliate papillae, ठीक है जी, they are foliate papillae. ये फॉलिएट पेपिले जो हैं वो हमारे पास कहलाते हैं। फिर सबसे आगे जो हैं वो आपको फिलीफॉर्म पेपिले, यहाँ पर they are labelled as filiform. ये कुछ बुक्स के अंदर लिखा हुआ है पेपिले के बारे में, जैसे के पी के की है, तो आप इसको याद रखना कि नाम क्या है। और फिर इसके बच्चों थोड़ा सा पीछे हमें ये आ, हम मेंशन करते हैं fungiform papillae, they are labelled as fungiform papillae, ठीक है जी, they are fungiform papillae. तो vallate papillae, foliate papillae, fungiform papillae और फिलीफॉर्म पेपिले जो हैं वो हम बच्चों इसके साथ मेंशन कर रहे होते हैं। अच्छा, ये जो दरमियान में आपको ये लाइन नज़र आती है ना, इसको बोलते हैं medial sulcus, that is labelled as medial sulcus of tongue, ठीक है, ये ज़ुबान का बच्चों मीडियल सल्कस होता है। तो ये एक बड़ी डिटेल हम लोग यहाँ पर इसके साथ चीज़ें मेंशन करते हैं। चलो अब बच्चों यहाँ पर पेपिले की बात की जाए तो पेपिले जो है that is the structure like this. ये देखो, अगर हम टंग की बात करें ना, suppose that is the tongue surface, तो इस टंग सरफेस के ऊपर ये इस तरह से ये छोटी छोटी सी जो एक्सटेंशन होती हैं, इसको बच्चों हम लोग मेंशन करते हैं पेपिले, और इसी पेपिले की डिवीजन जो है वो आपके पास मेंशन की जा रही होती है। ठीक है, चलो अब इसमें ना हमारे पास कुछ हिस्से मेंशन किए जाते हैं जो कि बच्चों इसमें डिफरेंट टेस्ट को डिटेक्ट करते हैं। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर मेंशन करें तो सबसे बच्चों ये टर्मिनल जो पार्ट होता है that is responsible for the taste of sweet, ठीक है, ये स्वीट टेस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अच्छा, फिर बच्चों अगर हम लोग इसमें ये इसकी बात करें तो ये रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर सॉल्टी, ठीक है, सॉल्टी जो टेस्ट होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके भी पीछे चलें बच्चों तो ये हमारे पास हिस्सा आ जाता है that is responsible for the taste of sour, ठीक है। अच्छा, इसके भी बच्चों अगर हम लोग पीछे जाएं तो वो आपके पास बिटर टेस्ट देता है, that is responsible for bitter taste, ठीक है। अच्छा, और बिल्कुल सेंटर में हम लोग ये कहते हैं कि ये हमारे पास इसके जो आ, सेंटर वाला हिस्सा है that is responsible for umami taste, ठीक है, जो कि चीज़ को आप लोग जब टेस्ट करते हो तो उसमें ये उमामी टेस्ट जो है वो मेंशन किया जाता है, ठीक है जी।
चलो अब बच्चों ये टंग के अंदर हम लोगों ने जो स्ट्रक्चर पढ़े हैं और इसका टेस्ट पढ़ा है, ये तो हम लोगों को समझ में आ गया, ठीक है। अब आपके पास एक छोटी सी बात रहती है, वो है कि जी ऑर्डर कौन सा होता है, what is the order of sensitivity, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ें जो हैं उनकी सेंसिटिविटी कौन कौन सी होती है, what is the sensitivity of taste. तो बच्चों इसमें सबसे पहले हम लोग कहते हैं रिवर्स ऑर्डर होता है, तो बिटर, फिर उसके बाद बच्चों सॉर, फिर उसके बाद सॉल्ट और फिर उसके बाद स्वीट, ठीक है, ये इसका ऑर्डर होता है। जब बच्चों हम लोग टंग पे मौजूद ग्लैंड्स की बात करते हैं तो ये भी मेंशन कर लेते हैं कि इस पे ग्लैंड्स कौन-कौन से होते हैं। इन पे बच्चों ग्लैंड्स जो हैं वो आपके पास दो हैं मेनली, एक होता है एबनर्स ग्लैंड्स, सॉरी एक ही है, इसको एबनर्स ग्लैंड बोलते हैं, that is एबनर्स ग्लैंड। अच्छा, ये जो एबनर्स ग्लैंड्स होते हैं ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं? ये बच्चों सिक्रीट करते हैं gastric lipase, sorry lingual lipase, lingual बोलते हैं टंग को, और इस पे लाइपेज जो है बच्चों इसको प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। तो लिंगुअल लाइपेज जो है वो यहाँ से प्रोड्यूस होता है।
जिनको हो mdcat क्लियर करने का यकीन, उनका तो हक बनता है Ustaad Jee से सीखने का। Physics In Seconds देता है mdcat की live classes by Pakistan's experienced teachers with thousands of practice MCQs and lecture notes for fast revision. Join Yakeen mdcat session. For admissions and details, visit physicsinseconds.com. Her entry test की प्रेप के लिए Physics In Seconds.